ये लगातार आपके त्योहार ये जो तीन दिन है ये लगातार त्योहार रहते हैं तो आप सभी को दिवाली की शुब कामना है अभी फिलाल शुरू करते हैं ना बेटा धुआधार तरीके से शुरू करते हैं इस टॉपिक को बहुत ही इंपॉर्टन आपको ये टॉपिक है ठीक है तो बिना समय गवाएं इस topic को शुरू करते हैं तो सबसे पहले देखिए अगर आप सभी को plant families करनी है तो उससे पहले basic चीज हम इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं यह मैं आपको बताऊंगी floral formula and floral diagram कैसे बनता है formula कैसे दिया जाता है यह सारी चीज़े अभी मैं आपको इसी session में बताने वाले हुआ देखिए floral formula का देखना floral formula काग काग लिखते हो हिंदी में काग इसी को English में कैसे लिखोगी काग ऐसे दिया जाता है हमारा floral formula कैसे दिया जाता है काग ठीक है floral formula बस formula से पहले आपके फ्लावर माल लीजे आपको यह फूल है फ्लावर है पुश पहें ठीक है या फिर आपको यह फ्लावर ऐसे है मतलब हमने पड़ा था सम्मीती कहा जाते है इसको symmetry कहा जाते है तो एक जो किसी भी plane से काट वो equal to halves में बढ़ता है उसको कहा जाता है क्या कहा जाते है एक्टीनो मोर्फिक याद है सबीत को एक्टीनो मोर्फिक और वो PUSHP वो प्लांट भहिया जो आप कह सकते हैं छिर्फ आपका वो आप कह सकते जैसे मानने ही जै आप Peng पुश बनाती हूँ आप इसको ऐसे काटोगे ना एक प्लेन में तो यह लेफ्ट और राइट दो इकलबाया और दाएं दो भाग में यहां पर यह बटेगा इसको कहा जाते हैं सभ जाइगॉमउर्फिक और बडीमेंटे के नाम से हम इसको जानते है कि यह जो फॉर्मुला एकटिनोमॉर्फिक भी हो सकती है जब आपकी सिमेटरी अक्टिन िंबइए चाहिए उसके लिए इस का प्रियोग किया जाता है इस तरीक है का फिलावर जाइगह तो इस तरीके का सिंबल का प्रियोग किया जाते है ध्यान रखने यह बनता है आपका फ्लोरल फर्मूला आप बोलोगे मैं यह काग क्या है तो ध्यान से समझेगा के मतलब होता है क्यालिक्स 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 को क्यालिक्स ही बोला जाता है यह को हिंदी में याद रखना पुमंग भी कहा जाता है क्या कहा जाते हैं पुमंग भी कहा जाता है clear है फिर endosium के बाद g क्या है gynosium है g क्या है gynosium है और इसको जायंग कहा जाते है क्या कहा जाते है मैं जायंग कहा जाते है ध्यान रखना क्या कहा जाते है जायंग कहा जाते है clear है clear है सभी को तो यह आपका बनता है floral formula के से calyx sepals calyx क्या होते है group of sepals को calyx का जाते है group of petals पंक्गुणिओं के समू को carola ठीक है पत्ती सम और सेपल के समू को यह का जाते है calyx androsium stemen के समू को shells का जाता है और आपके carpals ud up के समू को kynoshyum का जाते है अब यहां पर भैया हम करेंगे फ्लोरल ब्हुरल डायग्राम कि मैं, फ्लोरल डाइग्राम कैसे बनाया जाता है, इसको मिटातों, यहाँ पर Erez करभूlightly इसको, मैं, फ्लोरल डाइग्राम कैसे बनाया जाता है, इसको वह बड़े ध् vẫn से आप सभी सुनिएंगा, कालेक्स सबसे पहले इसलिए सबसे बाहर अगर हम कुछ बनाते हैं सबसे बाहर क्या बनता है मैं क्यालेक्स बनता है ध्यान लखना इसके अंदर हमारी पंकुडी बनती है, पैटल्स बनती है, इस तरीके से, वो कुछ भी हो सकता है, नंबर भया, नंबर तो हम पता पता लगाएंगे, क्या क्या नंबर होता है, फिर होता है हमारा एंड्रोश्यम, एंड्रोश्यम हम इस से अंदर बनाते हैं, इस तरीके से एं और जिसको कहा जाता है डाइनोश्म, जिसको कहा जाता है अडब, ठीक है बड़ा, तो अब यहां पर कौन सी फैमिलीज हमें करनी है, यह तो हो गया फ्लोरल डाइग्राम, होप आप सभी को मेरी बात क्लियर है, अब कौन-कौन सी फैमिलीज हमें करनी है, कौन-कौन सी कुल हम पढ़ने आपकी NCRT में बस ब्रासी का बहुत ज्यादा डीटेल में नहीं दे रखा ब्रासी केसिया फैमिली ज्यादा डीटेल में नहीं है तो यह हम धोड़ा सही करेंगे इसका फॉर्मुलर डाइगरम लास्ट पे करेंगे ठीक है फर्स आपका दे रखा है फैबेसिया फिर पर आपका दे रखा बाटा लीएसे क्या दे रखा है लीएसी आप ब्रासी केसिया में आपको procedure अपको नहीं करवाँगी क्युम्वं यह में लास्ट में करवाँगी तो सिर्फ आपका डाइगराम दे रखा है और फॉर्मुला दे रखा आपकी Bulgar वह udah मैं एंड में उसको कर आपके लिखते हैं और दियान से समझते जाएं आगे बहुत मज़ा आने वाला है जब इक्डम स्टोरी की तरह हम जब एक्जांपल को समझें तो और भी मज़ा आएगा तिक आप बात करते हूं किसकी आपके लिखते हो यहां पर लिख लो इसके वारे में लिखना है न भी ए करते हैं के लावर मेंझे जब उत रहां है क्लावर में क्लैक्स होते हैं सेपल में पैंटल होते हैं आपकष्भी मेल पार हीヤिए क्लम में तो आपकर थी हšौ थे आ Mitsubis लेना थी हौट मर की थी नंबशियगों पतरिया अक्तिया मिए क्धेती है फ्लोरल फ़ॉरल फ़ॉरल मतलब क्या है पुश्प का सूत्र formula है पुश्प के सूत्र और formula के बारे पड़ रहे हैं और उसका चित्र पड़ रहे हैं ठीक है diagram पड़ रहे हैं तो जब मैं phabesia, solonaceae और lilliaecia की बात करती हूँ किसकी मैं हैं कालनेक्स की तो बेटा याद रखना आपके solenisia में सब पाँच पाँच है क्या है मैं सब पाँच पाँच इन नमबर है बस gynosium याद रखना gynosium 3 सिर्फ gynosium का याद रखना sorry gynosium कितने है दो है कितने gynosium है दो है याद रहे जाएगा और अगर मैं बात करूँ किसकी में phabesia की याद रहेगा solenisia में सब पाँच ही नमबर है बटा सब पाँच है और अगर मैं बात करूँ phabesia की phabesia में same carlex भी पाँच है corolla भी पाँच है androsium 10 है एकदम double है ठीक है gynosium यहाँ पर एग gynosium कितना एक ऐसी याद रखना है इतना थोड़ा बस ही याद रखना solenisia में सब पाँच है बस gynosium 2 जब मैं family के उपर आऊँगी तो यह भी आपको clearly समझा दोँगी अब यहाँ पर बात करते हैं किसकी लिलिएसिया की किसकी बात करते हैं तो मैं बात करते हैं lilie screeória कालकरिल्चा कालॉलस इसमें süzen होता है केलिक्स और करोल को क्या बोला जाता है T elepte सबहां सेबस्वार पटर सुष को अलग ना कर पाहिए भिना कर पाहिए दोनों को डिफ्रिंशेट ना कर पाहिए उसको कहा जाता है flame क्या उसको कहा जाता है टैपल्स और ग्रूप ऑफ टैपल्स के समू को कहा जाता है क्या कहा जाता है याद रखना है पेरियांत आप सभी जानते हैं क्या कहा जाता है पेरियांत कहा जाते हैं तो कालेक्स और करोला फ्यूज होते हैं तीन बाहर की तरफ तीन अंदर की तरफ त सब कैसे सब की रहएप इंड़ोशुम लाट सब यह tous टीन होता है कैसे यह व्हांद चाहिए इसकी बात किया कारपल की बात कि फीमेल रिप्रोडॉक्टिव औरगन की बात कि बात कि इस त्री जननतंत्र की बात कि बात कि बात कि यहां पर ओधरी में याद रखना है तीन चैंबर होगी तीन चेंबर, तीन कोश्ड़िया होंगी, इस तरीके से लगे हुँगे, ओवियूल भी जाने हो, यह क्या है, चेंबर है? और पोश्ठी भी और लोक्यूल भी कहते हैं याद रखना इसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं लोक्यूल और यहाँ पर दो लोक्यूल है इस तरीके से ठीक है पर यहाँ पर सिरफ एक ही है और एक है इसमें क्या ओवियूल है अब काफी सारे ओवियूल होंगे पर एक चैंबर एक कोष्ट ही है, यहाँ से याद रखना, ठीक है इतनी बात बताईए, इतनी बात क्लियर है, तो यह गया, फैबेसिया, सॉलेनेसिया और लेलिया से, ठीक है, अब इसमें थोड़ा सा और समझेंगे, वाद आपका जो यहाँ पर सॉलेनेसिया है, मतलब आप ऐसा करते हैं, Solenecia पहला करें मेरी मालों तो Solenecia करते हैं मुझे ल cathedral से पहला करते है Solenecia करते हैं मैं किससे मैं SortNation खरते है a initially पहले है तो सोलनेसया को कैसे आद रखने सोलन से याद रहेぇागा सोलन कहा पढ़ते हैं हमाचल परदेश में पढ़ता है तो वहां पर सोलन मेरे मामा का ज्र है औरगारी हमाचल के लिए fertile PO तो जो सोलन शहर है उसमें दो कपल्स रहते हैं तो मिया भी भी रहते हैं और दो हस्बेंड वाइप रहते हैं और ये जो हस्बेंड वाइप रहते हैं ये एक दूसरे में दोनों के बीच में बड़ा प्यार है बड़ा प्यार है यार मतलब बड़े प्यार है ना तो एक दूस मिएitäten इक साथ कहीं जाते हैं तो ऐसा कुछ खाना हो तो ये पती बोलते हैं यार आज तो समोसा ही खाना तो या बीवी भी कहते हैं या समोसा भी खांगा दोनों की राए एक है दोनों युनाइटेड है जुड़े हुए तो दोनों की पीछ में क्या बड़ा प्यार है husband wife है ठीक है husband wife है ध्यान दखना अब इन husband wife ने क्या क्या अपने घर इनका घर है तमाटर उलगा रख्या आलू हुगा रख्या तमाटल भी उगा रख्या बेंगन वह रख्या क्योंकि कौन है की आपका एक पती को पसंदास्य कि प्याज नहीं पसंदाए या दर्थ प्याज प्याज यक तो आपको पता है जो कृष्ण को मानते है वो तुल्सी की माला पहनते है और प्याज वगरा लसन वगरा निखाते है तो सेम इसका भी ऐसा हिजाब है प्याज नहीं खाता बेंगन आलू की सबजी बड़ी पसंद है बेंगन आलू और टमाटर तो उसनी क्या किया बहिया एक दिन अपनी वाइफ को बोला कि भी आज तुमना बेंगन आलू और टमाटरी की सबजी बनाओ किसकी बेंगन की मतलब की ब्रिंजल की आलू की मतलब की पटैटो की और साथ में बहिया टमाटर खूब डालना टमाटर खूब डालना टमैटो की ठेक है इसने क्या क्या सबजी बना तो दी सबजी बना तो दी लेकिन भाया सबजी में बहुत जादा क्या डाल दी मिर्च डाल दी बहुत जादा क्या डाल दी मिर्च डाल दी जिसको चिली कहते जिसको चिली कहते चिली कहते है न भाया बहुत सारी मिर्च डाल दी सादा खाना पसंद है, बहुत सारी मिर्च डाल दी, ठीके, पर भईया इसको क्या, मिर्च पसंद नहीं है, जो जब इतनी सारी मिर्च खाई तो इसके आखों में आस हुआ गए, रोने लग गया, रोने लग गया, दुखी हो गया, बहुत परिशान हो गया, एकदम गुस्सा ह पीने लगा, क्या पीने लगा, तबैको, तम्बाकु चबाने लगा, और शिग्रेट जो पीते है इस नॉर्मल बीडी भी जिसको कहते हैं, इसके तम्बाकु हुआ लिजा, पकैको पी न सहत के लिए हानिका रख, जैसे इसने टवैपो पिया वैसी इसका दिमाग हो गया खराब यह हो गया बावला सा ठीक है जैसी इसका दिमाग खराब हो गया बावला सा हो गया यह क्या खिया घर में गया और अपनी बीवी को जाके क्या कर दे बहिए इसने पीट दिया क्या कर दिया पीट दिया जब मेडिसन ले देटा जिसमें बेंडेज लगा लिए पत्ती लगा लिए और डॉक्टर इतनी मासूम लड़किये दरहे इसको फूल दे देता हूं गिफ्ट पे तो फूल दे जिसमें से बही एकदम गंद आ रही थे अच्छी स्मेल आरी तो यहां पर आ गया क्या गंद आ रही अब यही बनगी आपकी स्टोरी, मैं दुबारा से रिपीट करूं, सोलन में दो मिया बीबी थे, हजबन वाइट थे, बड़ा प्यार था, युनाइटेट थे, लेकिन एक दन क्या हुआ, वाइफ ने ऐसी सबजी बनाई, आलू, बेंगन और टमाटर डाल के उसमें इतनी मिर सब्सक्राइब करने लगा जैसे उसने सिग्रेट के उसके दिमाग खराब हो गया, बावला हो गया, उसने क्या कि घर में बीबी को पीट दिया तो खून निकला, वाइफ कहां गई हॉस्पिटल गी, मैडितन लेने तो बेंडेज लगा लिगा और डॉक्टर ने उसे फूल फूल ले लो वही अच्छा से स्मेल भी, मतब अच्छा फील होगा, फ्लावर आप सभी जानते हैं, तो अब इसके उधारन देखते हैं, जो हमने सॉलनेसिया फैमिली के एक्जामप·ل करने, उनको देखते हैं, सबसे पहले एक्जामपल आप सभी जानते है, ब्रिंजर, फ 내 quarto दिए पिट याद रखना यहां पर मैडिसन से याद रखना बैला डो ना Bella Donna और गंध से याद रखना अश्व गंधा क्या दरखोगे आशव गंधा याद रहेगा बिटा तो यह आपकी गधार होगे कि सव्लनेसिया फामली है सब 55 है सब 55 है सबसे पहले मैंने क्या करवाई है आज ही सबसे पहले सबसे पहले मैंने करते हैं सब पांच यह सब युनाइटेड है यह भी युनाइटेड है यह भी युनाइटेड है यह भी युनाइटेड है और यह भी युनाइटेड है सब युनाइटेड है एक दूसरे के साथ सब के बीच में बहुत प्यार भावना है ठीक है और एक और बढ़िया इनके बच्चों के बढ़िया बताएं नहीं आपको बच्चे भी है इनके 5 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 इ किससे फादर आप सभी को बता है जादतर जो मेल लोग होते हैं फादर लोग उनके बड़ा सॉफ्ट कॉर्णर होता है अपनी बेटी के लिए ठीक है तो किससे बहुत प्यार करता है अपनी बेटी से तो उससे हमेशन जुड़ा रहता है उससे प्यार करता है तो उसके साथ क् तो बतार्य बेटी से प्यार करता है तो यह जो आदमी है पिती से जुड़ा होगा तो यह जो स्थिती होती है इसको क्या कहा जाता है एपी पैलस कंडिशन कहा जाता है यहां पर जो गाइनोशिया में वह डॉमिनेटिंग है इसलिए जो सुपीरियर होता है उसके नीचे इस तरीके का डंडा लगता है अगर इंफीरियर होता है तो ऊपर की तरफ लगता है ठीक है याद कर ले ना हीटा है तो ये आपका सौलीनेसिया का फॉर्मूला हो गया वेटा और मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपका फ़ेशिया को छोड़के अगर याद नहीं है तो लिख लो आपके फ़ेशिया को छोड़के Parlynesia और Leliasia दोनों क्या है learnt एक्टिनो मॉर्फिक्ष है बाल्कि जो Brase case है वो भी क्या है एक्टिनो मॉर्फिक है सिरफ Phabesia क्या है Zygomorphic बाकी सब Actinomorphic है ध्यान रखना क्या बोला मैंने मैंने बोला Phabesia को छोड़ के सारे के सारे क्या है Actinomorphic है किसी भी plane से काटो 2 equal half में बढ़ते है 2 equal half 2 mirror images clear है clear है जल्दी से comment करो जल्दी से comment करो चलिए तो hope आप सभी को clear होगा आप Solanysia का मैं आपर formula लिख देते हूँ ठीक है यह Solanysia के बारे में NCIT यहाँ पर मैं इसका formula लिख देते हूँ पहले Actinomorphic कालेक्स क्या है United है करोला 5 है यह भी United है Androsium 5 है यह भी United और यह Androsium किसके साथ जड़े है करोला के साथ और Gynosium superior है और कितना भी यह लोक्यूल है दो है तो यह इसका formula बन जाएगा किसका आपके Solanysia का बेटा यह formula बन जाएगा याद रहेगा याद रहेगा सभी को Xibomorphic है ठीके बेटा Sorry, Actinomorphic है क्या है Actinomorphic है तो अगर आपको याद है कि Actinomorphic में कुछ उधारन हमने पढ़े थे क्या पढ़े थे चिली पढ़ा था याद करो Mustard पढ़ा था याद करो और दतूरा पढ़ा था याद है जब क्लास में पढ़ा था क्लास में जब किया था Actinus आएगो तो Mustard, दतूरा और चिली किसके एक्जामपल एक्टिनॉमॉर्फिक है तो यहाँ पर मैंने लिखा भी कि Actinomorphic क्लियर है तो आपका पूरा ही Mustard मतभी पूरा आपका सॉलनेसिया फैमिले और इस एक बर पढ़ लेते हैं इसको एंसे आटी से इस लार्ज फैमिली कॉमनली कॉर्ड पटैटो फैमिली भी इसको कहा जाते है आलू का कुल भी कहा जाते है वाइडली कहा पार पर ट्रॉपिक्स, सब्रॉपिक्स और इस टेंपरेट जों देखे इतना यह पूछा नहीं जाता है पूछा क्या जाता है उधारण पूछेगा क्या एक्जाम्पल पूछेगा आपको फॉर्मूला देगा और बोलेगा कौनसी फैमिली से है यह फॉर्मूला किस फैमिली का यह पूछेगा याद हो गया आप फॉर्मूला और उधारन पूछता है एक्जाम्पल जो कि आपने स्टोरी से याद करी लिया आप मुझे लगता है आप सभी को याद होगा वेजिटेटिव करेक्टर में भी कुछ जादा नहीं पूछता बस आप एक बर कर लो हर्वेशियस होता है जड़ी बूटी बूटी रेरली बूटी होते बहुत कम होते हैं जो काष्टी होते हवा हवा में होते armies होते सीधे सिलेंट्रिकल बेले नकार ब्रांख होते है शाकावाई और सॉलिड होते ध्यार्टनавай大 याद रखेगा आपके पटाइटो का जो बतानिकल नाम होता है वनस्पत एक नाम है वो क्या है पत्ती अल्टरनेट होते हैं सिंपर रेरली पिनेटली कंपाउंड एक स्टुमिलेट और वेनेशन रेटिकुलेट होते हैं फ्लोरल फॉर्मूला फ्लोरल करेक्टर सही फॉर्मूला बनत है Claudia इन फ्लोरोसंस का याद रुखना पर्ण कोई फॉर्मूला नहीं बनता है flower bisexual होते हैं ये ध्यान रखना bisexual लड़का लड़की भी है दोनों एक साथ होते हैं तो bisexual मतलब सारे bisexual हैं जितने भी आप family पढ़ रहे हो ना सब bisexual है कालेक्स सैपल्स फाइड यॉनाइट प्रसिस्टेंट देखे well weight हम इसकी estimation नहीं डालते हैं जब हम बनाते हैं न भीया तो यहां पर हम करोला की estimation जादतर पूछी जाती है और बनाई जब जाती है तो इसको बहुत क्लियर भी बनाया जाती है करोला क्या है well weight estimation दोनों ही well weight है petals fiber united androsium 75 एपटलस condition आप आपको बता है dynosium by carpel है दो carpel है जैसे यह बना रखना है न बिटा that is दो carpel है लिए याद रखना देखे है berry और capsule seeds many endospermose होता है floral formula जैसे कि मैंने आपको बताया और economic importance में मैंने आपको सारे example याद करवा दी है hope आप सभी ने याद कर लिए होंगे मेरे साथ साथ क्या क्या उधारण है जार रिवाइस करो टमाटो टमाटल ब्रिंजल बैंगन पटैटो spice में चिली मैडिसन में बेलो दोना अश्वगंदा फिमेगेट्री में टोबैको तमाखू और ये उर्नमेंटल में पेठ्षियून है याद हो गया ऊद्वारण उधारण तो एकदम दिमाग में च्प गया मजा आ गया तो तो solonnesia यहां पर complete हो गए, अब हम चलते हैं, फइबेशिया के उपर, अब हम चलते हैं बटा फइबेशिया, clear है नहीं सभी को कोई doubt तो नहीं है, कोई समस्या नहीं है, याद हो गया होगा, ठीक है, याद हो गया होगा, एक तम तगड़े तरीके से, तगडे तरीकी से याद हो गया होगा, अब आते हैं फैबेसिया के उपर, फैबेसिया की कहानी कुछ इस प्रकार है, इसमें जो व्यक्ति है, मतलब एक किसान है, एक फार्मर है, किसान है, और बड़ा बेचारा फार्मर है, बड़ा बेचारा फार्मर है, बेचारा फार्मर मत इसए कब चोटा से खेत है की ठीन होता है के पास चोटा सा हूगाता है मुण और इसके संखेत मेंум भाइच़पानी जैसे कौन-कौन सी डाले होती है कौन-कौन सी डाले होती है कौन-कौन सी डाले युगाता है जैसे अरहर की डाली युगाता है अरहर किसको अच्छी लगती है मूं की डाल याद रखना दुखाम के लिए बहुत अच्छी होती है पोल्ड और कफ के लिए मूं की डाल पेट ख अएफना वहीं शोया बीन ग्राम बगएरा थे दीन चना याद रखना आपका विट सॉया बीन ग्राउमट नट यह अपकी Ground नट उस सभी चीज़ों को यह उगाता था ठीक थे तो पल्सिस बोल दिया ना दाले बोल दिया ना सब भी डालों को उगाता था और लेग्यूब फ जान शाब हुग आवनंधा ञान अंद करें कि भाग Müहीं जाहरता है है लोग शिरyas मतनी आप लूग सह समत्रम हाई जों को सब्सक्राइग सूर रुप किलो सस्तुन कि बह discour़ जो इतने का इतने महेंग सब्सक्राइग कि मतर आथा मोरू, अपल जोकले छुकानाव यहां न मसा सब अठैकर सबस्य अच्छे नहीं थे इसकार सब गढ़ अच्छे नहीं थे डाले सब कीड़े लगे हुए इससमाइ क्वाइन इस एक्दम मुर्जाये हुए यह मैं जोर्ण बनाते हुआ मैं लोगों को पागल बनाता हुआ बेफकूफतो था यह चलो आज शहर में जातों अपने इन समान को बेचने के लिए तो इस ने क्या किया इन दालों को लेके इन सारी दालों मटरों को एक साथ डाले क्या कर लिए बटा एक साथ रख लिए एक साथ क्या एक साथ एक वहिया आप कह सकते हो जूट के बैग में डाल लिए जूट आप सभी को पता है फाइबर्स तंतूओं से बना है इस बैग में डाले जूट के बैग में डाले यहां भी पता है कि जूट का बैग होता है, फाइबर होते हैं, फाइबर से बनाते हैं, तंतू से बनाते हैं, और इसने क्या किया, इसने क्या किया, इसने सोचे कि यार मेरे मुर्जाई हुई दाले हैं, मेरा मतर ऐसे हरा नहीं, पीला पड़ चुका है, मैं इसको रंग कर दे त경ि य तो में दालों को किया कर दिया क्म कर दिया क्या कर दिया कॉन सा रंग कर दिया है what याद रख़ए अब इसन уп पागल हो गया तो भई ऑप है डोक्टर के पास ग्या की मेडिस्न ले आता हूं दुमार हो प symmetr reflects you Bye Bye Love वाइफ सर्स मार्केट साजरों से 2-3 Cheese मार्केटे शेहर में तो भीकाइट क्योंकिएर भात्त यह तरो Christ जैसे सब्सक्राइए जानवर णोगे सनल्पार हम्स प्रभन होगे डीए रूपे छोड़ा के रूप इस प्रभन हो गातन से मतलब मतलब चारा की फर्म में बिख गया, मतलब चारा की तरह है जैसे जानवर चारा खाते λे मतलब लिज पया कि बेच दिया, याद रहेंगा तो यह होगी आपकी कहानी एक किसान था दुबारे से पत्नी थी पत्नी समझदार थी और जो किसान था लड़का था वो बड़ा बेफ़कूफ था और गरीब था दोनों ही गरीब थे तो वही है जो आपका किसान था वो एक दिन क्या हो गाता था किसकी खेती करता था दालों की खेती करता था लेग्यू लोगों को बेफकूर बनाने के लिए इसमें कलर कर दिया रंग कर दिया तो यह रंग वाले डाले पलसिस थोड़ी कोई खाएगा किसी ने खरीदी इसकी बोला लोग समझदार निकने लोगों ने बोले यह तो कलर फुल डाले यह ब्लू रंग की डाल पेच रहे कोई ब्लू लेने के लिए कुछ तो पैसे आए कहां से पैसे इसने इसको चारे की रूप में बेच दिया इसकी बाइफ ने अब यहां पर सुट यह आपके होगे बिटा इक्जामपल यह आपके होगे ध्यान रखना ग्राउंट अरहर मून सोया भी बिन ग्राउंट यह सारे आपके इंडियो फैर नवैंडियो ब्लूलकल कई रंग टो डाई में आगी हैँ कर दिया है चौत्था ह Pele bei को फैर चौता की आपका मैडिस चौता आगी मैडिसन मेडिसन रखना मेडिसन में मुलेठी कह भोगे कि ःतना जाद छिलाया था तब्वद खराब हो गई ती चिलाया इतना था कि मॉलेठी कि हो तो क्या खाए से मुलेठी से घ्यायर है तो मेडिसन सै एक स्टोरी होगी, स्टोरी के और सारे ने एक्जाम्पल्स को आद रखना, आईए आप इसके एक बार एक्जाम्पल्स को आपको दिखा देते हूं, ठीक है, यह देखे जो हमने पड़ा था, पल्से हमने पड़ा, ग्राम, अरहर, मून, सोयावीन, इडीबल ओयल में, सोयाव और और औरनामेंटल, लूपिन और स्वीट पी, तो आप सभी ने कर लिया, लेग्यूम, आपके जो लेग्यूम्स होते हैं, मतर होते हैं, मेडिसन होते हैं, याद रहेगा, चलिए एक बाग कमेंट कर दीजे, किस को याद हो गया, उसको यहाँ पर फॉर्मूला लिखते हो Hefskil glasið þær, Aga Ser? Águstadur, Hvað þarf, Hvað þarf, Hvað þarf? तो फॉर्मूला क्या होगा आपने क्या पढ़ा था तो यहां पर क्या पांच करोला पांच याद रहेगा क्या पांच करोला पांच और फ्यूज्ड नहीं है याद रखना आप सभी जानते हैं हमने उधारण में पी मटर में किस प्रकार की एस्टिवेशन होती है क्या पढ़ा था वैक्जिलरी एस्टिवेशन याद करो क्या पढ़ा था वैक्जिलरी एस्टिवेशन पढ़ी थी ठीक है वैक्जिलरी एस्टिवेशन क्या होती है एक सुपीरियर होत सबसे उपर साइड में विंग्स होते हैं नीचे दो कील होती है और आपस में फ्यूज्ड होती है ठीक है तो याद रहेगा करूला टू प्लस टू प्लस वन फ्यूज्ड एंड्रोश्यम याद रखना दो आपने यह भी पड़ा था कि जो पी में होते हैं उसमें डाइडल्फ यह आदफिब कर दो यह वान क्या होता है मोना तुके में फ्यूज्ड प्लस टूर्पर्फ कर दो लगीन से लगान थीए को चकूलाछ याद रहेगा तो फबेसिया होगा आप सभी याद हो गया होगा ठीक है याद होगा होगा इन सारी conditions को आप पढ़ लीजेगा, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, अब ये formula हो गया, अब मैंने आपको ये बताए, कि एक mater है, phabesia ही है, जिसमें आपका zygomorphic होता है, और आपने NCRT जब हमने पढ़ी थी बेटा, उसमें zygomorphic भी हमने पढ़ा थे, ठीक है, और यही मै एलफस condition होती है, P में, इसमें यह समें होती है, जो चीन के रोज होता है, जिसको चाइना रोज कहते है, और poly एलफस condition किसमें होती है, citrus में, घटे फूट में, याद रहेगा, यह आपने पढ़ लिए, अब लास्ट आज ही इवटा, लीलियेसिया फैमिली पर, लास्ट फैम झालएज। पमें नहीं दो लड़की थी विश्व सुन्दर्थ लिखते बनना चाहते लिखते से अपसरा गशा सुंदरी कह Mooi कै obsessed Rylane के लिए बनना चाहिए आपसरा बननी के लिए क्या चाहिए अपसरा बनने के लिए जैसे bardzo cool कुई तरफ संठी में तो आपके बाल रहरा आते हूं एकक्दम गने बाल हो यह सरपए बाल नहीं bet personå अपसराबन पाएगी नहीं पढ़ी बाल भी अच्छा होने ही चाहिए तो तुपा भी एकदम चम्कीली मतल़ एकदम शाइन निकलनी ही चाहिए तुपाचासे लगना चाहिए कितनी लाइट पर चेहरे पर नचरोल पर लगना च़ तो नचुरल गलो लेके आते हैं चहरे पर नेचुरल ग्लो के लिए पेड़ पौदे ही होते हैं, आर्टिफिशल मेडिसंस और चैमिकल्स तो यूज नहीं करोंगे, उससे चीजें खराब हो जाते हैं, बाल खराब हो जाते हैं, स्किन खराब हो जाते हैं, तो नेचुरल चीज, नेचुरल प्रोडक्ट का उपयोग अगर आपको पतला होना है पतला वेट लॉस करना है तो अलुवेरा खाया जाता है उस जगे पर लगा लो या फिर उसको खाओ खाओ के तो ज्याद़ इंपक्ट आता है और स्किन पर लगाते रोगे ना 2-3 महिने तो एक दम स्किन एक दम गलो करेगी तो उने बुले हैं प्याज से बाल घने बनते हैं और याद रखना प्याज से हेर फॉल नहीं होता प्याज से हेर फॉल नहीं होता बाल नहीं जड़ते किस से प्याज से ठीक है तो भाई ने नेचरल गलो के लिए अलुवेरा भी ले लिया और अपना ओनियन भी ले लिया याद रखना या ले और हो एकठा पस्ता है पर इंहज़ा को जा जिए तो तोंगे इंहें और सब्सक्राई क्ना या इन 56 सब्सक्राइब और ट रहने उनों याध रहेगा तो यह आपको बता है और वैंट assessments आपको बताएं जैसे आपको बता है और same इसका formula भी याद हो गया होगा पेरियान 3 plus 3 condition आपस में fuse, सब fuse रेंस में ठीक है, 3 plus 3, बस androsium fuse नहीं है एतने याद रखना, जो लड़का है वो fuse नहीं है, लेकि लड़की आपस में जुड़ी होई है, प्योटी बुले पर आपकी लिली, तो यह ध्यान रखना और gynosium superior है, और यहाँ पर bractate condition होती है और actinomorph है, याद रहेगा बहुत बड़िया याद रहेगा तो यह इसका floral diagram है ठीक है वेटा, यह इसका floral diagram है और आते हैं ब्रासी केसिया ब्रासी केसिया को सिरफ आप इसके formulae से याद कर लेना ब्रासी केसिया में याद रखना कैलेक्स 4 होते हैं 2 के ग्रूप में देखो, 2 बाहर होते हैं, 2 अंदर होते हैं 2 प्लस 2, आपका जो करोला होते हैं, वो भी 4 होते हैं इस तरीके से भीया well weight estimation 4 हो जाएगा और यहां पर कुछ fusion नहीं होते है androsium 2 प्लस 4 2 के ग्रूप में होते हैं gynosium superior on 2 होते हैं और आपस में fused होते हैं इस बात को ध्यान रखना है, याद कर लेना है मजा आया, मजा आया होगा इतनी सारी बात हैं आपने शांदार तरीके से इतनी असान तरीके से तो जो examples बताएं वो जरूरी है formula जरूरी है, family जरूरी है तो इसी के साथ session को सबाब करूँ